तरेदी महाराज कहते हैं मैंने पतंद्य से भी कुछ सीखा है बुले क्या सीखा है कि द्रश्ट्वास्त्रियंदेवमाया तदभावई रजतेंद्रियाहं प्रलोभिता पतंत्यंधे तमस्याद्डव पतंगवद कि द्रश्ट्वास्त्रियंदेवमाया तदभावई रजतेंद्रियाहं प्रलोभिता पतत्यंधे तमस्याद्डव पतंगवद ये राजन मैंने पतंगे से सीखा है कि जैसे मैं रूप पर मोहित हो जाता है और आग में जो है पूद जाता है और जलके मर जाता है वैसे ही अपनी इत्रियों को वश्मे ना रखने वाला पुरुष्ट्व जब इस्त्री को देखता है तो उसके हाव हाव पर लट्टू हो जाता है और गोर अंतकार में नरख में गिरकर अपना सत्यानाश कर लेता है सचमच में यह इस्त्री देव माया देवताओं की माया है जिससे जीव भगवार या मौक्ष की प्राप्ती में वंचित हो जाता है यहांपर कितना सुंदा इसको अगर हम एक सावन ने भाषा में पढ़े तो एक प्रकार सही रखता है कि यह तो वई इस्त्रीयों के विरोध की बात हो रही है लेकिन नहीं यहांपर देख इस्त्री को कितनी बड़ा कितना महाल पग दिया गया कि इस्त्री को ने द्रश्ट्वास्त्रयंदेव माया प्रभू की माया है इस्त्री और प्रभू की माया बोले जो इस माया के आधीन हो गया वह तो उसका तो सब सर्वस्व सबब हो गया लेकिन जिसने इस माया को अपने आधीन कर दिया येर केर प्रकारेर अर्थार जिसमें अपनी इस्त्री को लक्ष्मी स्वरूपा बना दिया उसको नाराणपद की प्रप्ती होगे हमारे यहां बड़ा सुन्दर एक भाव उत्पन्न होता है श्रीमान ये श्रीमान का भाव हमको कप्रप्त होता है ये श्रीमान जी का भाव हमको कप्रप्त होता है जब हमारी श्रीमती होती है श्रीमान का भाव हमको कप्रप्त होता है जब हमारी श्रीमती जी होती है दोनों भाव हमको देखिए श्रीमान और श्रीमती ये श्रीमती अर्थार ये जो हमारी बुद्धी है श्री कहते हैं लक्ष्मी को और वद्धी कहते हैं मती कहते हैं वद्धी को ऐसी वद्धी सरूपा लक्ष्मी सरूपा वद्धी जो अपने नाराण की आज्याकारी है जिसको प्राप्त करके वियक्ति श्री अर्थान लक्ष्मी को तो प्राप्त होता ही होता लेकिन इस संसार म सलमान को भी प्रप्त होता है यह श्रीमान के यह श्रीमान श्रीमती और श्रीमान कितना सुंतर होategна अक्सर करके इस्त्रियों को कम मुद्धी का कहने अकल का कम कहने वाले लोग अक्सर करके उन इस्त्रियों के एक अधा पर अपनी अक्ल को खो देते हैं यह जो द्रिष्टांत हमको यहां पर फ्रक्त हो रहा है यह द्रिष्टांत हो बोले अर्थार हम यह इस्त्रियों कित्रा उच्च गोटी का पद्धिया गया है हमारी मत्र शक्तियां देवताओं की ये प्रभू की माया है जो मिलाने का भी काम करती है और उससे दूर करने का भी काम जो प्रभू के सनमुख रहती है एक जीव के सामने परदा रखती है कि अगर तुझे उससे मिलना है तो तुझे मेरा अश्रय लेना पड़े तुझे अगर उससे बात करनी है तो मेरा अश्रय लेना पड़े यधास्त्रियों देव माया तनभावे रजितेंड्रिया जो व्यक्ति इनको अपना बना लेता है ये निकेड प्रकारे हैं इनको अपने अनुपूल बना माया को ये भोग माया भी है और योग माया भी है ये भोग माया के रूप में जब हमारे सामने प्रस्तत होती है तो हमको इश्वर से गिमुख कर देती है लिकिन जब ये योग माया के स्वरुप में हमारे सामने प्रस्तत होती है तो यह है हम तो प्रभू से मिलन कराने का कादिर करती है तो और था वास्तविक्त जो मूर्खव कामनी कंचन गहने कपड़े आदी नाशवान माईक पदार्धों में फटा हुआ है जिसकी संपूर्चित्तवृत्ति उनके उप्योग के उनके उपुम्होग के लिए लिलायत है वह अपनी विवेक भुद्धी को खो करके पतंगे के समान मश्त हो जाता है समान हो जाता है यह राजन संभ्यासी को चाहिए कि ग्रहस्तों को बड़ा सुंदर भाव दिया गिया है यह इतना सुंदर भाव है कि इसलिए संभ्यासी अपने जीवन को एकार की सरूप में ग्रहस्तों से यह जादा प्राण करें शीवल को बड़ा संदर शंकरते के महाराश श्रीजी ने तो ग्रहस्त धर्म ग्रहस्तियों की बड़ी प्रशनसा की है। ग्रहस्त धर्व को बारम बार नमन किया है। या बड़ा संदर हो ले जो व्यक्ति भगवत प्राप्ति चाहता है। भगवार के चरणों का अनराग चाहता है। वो यह कावनी को प्रा इस्त्री को भी शरत्था के समान देखें। उनकी जो पतणी थी वह अपनी पत्नी में मा का दृश्ण करते। मां काली का दूश्य दामक्रिष्ण परमांद ऐसे ही सिद्ध नहीं दें यह सब जो चीट है यह हमारी अंदर की जो इंटर्नल पावर है इंटर्नल पावर अंदर उनी हमारी शक्ति उनको जाक्रत करती है और जब यह जाक्रत होती है तरहों को भगवान के पद की प्रप्ति होती है इसलिए राजन व्यक्ति को चाहिए कि वह पदग्ये से शक्षाले कि रूप पर मोहित्र और रूप किसी भी प्रकार का हो सकता है रूप स्त्री सरूप यथा स्त्रियंदेल माया स्त्री सरूप में भी आ सकती है वह माया कंचन कामनी रुपया पैसे के रूप में भी रूप में भी रूपया पैसा है वह इनी श्री का सरूप है रुपे पैसे के रूप में भी यह माया आपको भटका सकती है यह मूट पदार्थों के तत्तों में भी यह माया हमको भटका सकती है गले में मोटी सोने की जन्दीर पड़ी है उसमें भी हमको भटका सकती है अर्दार बोले निर्लिप्त रहे विप्ति उसको रूम को देख परके आगवे उसके आधीन ना हो तो तो उसको भगवाल देचरव की प्राप्ति होगी नहीं तो उसका जीवन जैसे पतंगा आग के चमकती हुई इस लोग को देख करके उसका भाव करता है कि मैं इसको प्राप्त कर लो और जैसे उसे प्राप्त करने के प्रकार से साधर को चाहिए कि वह रूप का प्रिद्याथ को